Good morning dear students, today we will read chapter number 16 from unit 8, The Mumbai Musician बच्चों, पिछले chapter हमने unit 8 का chapter number 15 रिडिंग किया था ना? I am the music man और आज हम रिडिंग करेंगे The Mumbai Musicians ठीक है? जासे जासे मैं रिडिंग करूंगी आप भी मेरे साथ सथ रिडिंग करोगे, जब ये वीडियो देखोगे तब आपना बुक ओपन करोगे और रिडिंग करना है ठीक है बच्चों? मैं आपका रिडिंग का भी टेस्ट लेऊंगी तो कैसे रिडिंग करना है? देखो, ये बहुत अच्छी स्टोरी है ठीक है? Once upon a time Once upon a time मतलब एक समय की बात है जैसे हम लोग कहानी सुनते हैं, कहानी मैं ऐसे बोलते हैं एक समय की बात है There lived a donkey named Gupu एक डंकी रहता था, डंकी मने गधा उसका नाम था Gupu He had worked for many years in the house of a farmer वो बहुत सालों से एक farmer, farmer मतलब किसान, किसान के घर house मने घर, किसान के घर में काम करता था बहुत सालों से He had carried many heavy sex of corn and sugar can वो carry मने ढोता था, बहुत भारी heavy मने many heavy, मने बहुत भारी sex मने बोरियां, corn मने मक्की मक्की के बोरियां, वो भारी-भारी मक्के के बोरियां वो ढोता था और sugar can, यानि कि गन्ने भी ढोता था from the farm to the factory वो farm से, यानि कि खेट से सिधा factory में ढोके ले जाता था he was now very tired and old अब वो बहुत थक चुका था और बुढ़ा भी हो चुका था old मने बुढ़ा, tired मने थक न, थक भी चुका था और बुढ़ा भी हो चुका था the farmer said to gupu, you are a good donkey farmer ने gupu से कहा, तुम एक अच्छे डंकी हो, यानि कि एक अच्छे गधे हो take this sack of corn and go and see the world before you become too old बोला कि इस sack, यानि कि corn की बोरी लो और जाओ, जाके दुनिया को देखो कि उससे पहले कि तुम बुढ़ है ना हो जाओ, मला बुढ़ा होने से पहले तुम दुनिया को देखो, gupu smiled, gupu ने smile किया and said goodbye gupu ने smile किया और उसको goodbye बोला, किसको अपने मालिक को he set off towards the city of Mumbai, वो Mumbai की तरफ चल दिया I am good at music, मैं music में बहुत अच्छा हूं I will go to Mumbai and be a musician there वो कह रहा है मैं Mumbai जाओंगा और वहाँ पर एक musician बनूंगा musician किसको कहते हैं बच्चों, जो गाना गाते हैं उनको तो singer बोलते हैं और उसके पीछे से जो music बजाते हैं, music देते हैं, उसको musician बोलते हैं On the way, he made a dog, रस्ते में वो एक dog से मिला, made मने मिलना Where are you going? Ask डुपू, डुपू कौन है? डॉग, उसने पूछा, तुम कहां जा रहे हो? I am going to Mumbai to be a musician, मैं Mumbai जा रहा हूं, musician बनने Would you like to come to? Asked गुपू गुपू ने पूछा, क्या तुम मेरे साथ चलना पसंद करोगे? Yes, I would reply डुपू डुपू ने अंसर दिया, हाँ, मैं भी चलूँगा Off went the two friends on the dusty road to Mumbai अब दोनों friend चल पड़े, dusty road मतलब धूलबरी road, ठीके? Mumbai के रस्ते पर बे दोनों धूलबरी road में Mumbai के लिए चल पड़े They saw a ball of fur in the middle of the road उन्हों ने, दोनों ने एक बॉल देखा जो fur, जैसे लग रहा थे कि fur का बॉल हो fur नहीं होता फेदर सा कहाँ पर देखा था? रोड के बीच में Who are you? They ask दोनों ने पूछा, तुम कौन हो? I am furry The cat, said the cat Cat ने कहा, मैं furry हूँ, मैं एक cat हूँ Would you like to come with us to become a musician? उन्हों ने पूछा, क्या तुम हमारे साथ चलना पसंद करोगी? Musician बनने के लिए? Ask गुपू and डुपू together गुपू और डुपू दोनों ने पूछा Oh, I would love to come along Oh, I would love to come along Replied furry Furry ने अंसर दिया हां, मैं भी तुमारे साथ चलना पसंद करोगी So, off went the three together to become music Mumbai Musician अब वो तीनों एक साथ चल पड़े Mumbai Musician बनने के लिए Soon, they made kukku अब वो kukku से मिले The cock Kukku कौन है? एक मुर्गा Cock ए देखो I love music and wish to join your band मुझे music पसंद है और मैं तुमारे band मतलब जो उनकी जो group है ना Musician क्या उनको band बोलते है ठीक है? Music के group को band बोलते है तो कह रहा है कि मैं मुझे मैं पसंद करूँगा तुमारे band में शामिल होने के लिए मैं तुमारे band में शामिल होना पसंद करूँगा किस ने कहा? मुर्गे ने कहा They all reached a house with a light वे एक उन्हें एक घर मिला जहां पर light जल रही थी They were tired and hungry वे बहुत ठके उए थे और hungry मने भुका और भुके भी थे They peeped in through the window उन्होंने खिडकी से जाका peeped मने जाका जाकना जाका and saw a table with delicious food और उन्होंने देखा एक table पर बहुत सारे delicious बने अच्छे अच्छे खाना food बने खाना delicious बने अच्छे अच्छे tasty खाना उन्होंने tasty खाना table पर देखा They decided to sing to let the people inside know that they were musicians उन्होंने decide किया कि वो गाना गाएंगे और अंदर जो लोग है वो गाना सुनेंगे और उनको पता चल जाएगा कि ये musician आए है They sang उन्होंने गाना शुरू किया The people inside thought that ghost had come to scare them जो उन्होंने जब गाना शुरू किया अंदर जो people थे उन्होंने सोचा thought मने सोचा था think मने सोचना think का second form क्या है thought तो उन्होंने सोचा कि ghost ghost मने भूद कोई डरावनी चीज आगे head come मने आए scared मने उन्हें नुकसान पहुचाएंगे they ran away वो भागने लगे as fast as they could वो जितनी जल्दी भाग सकते थे वो उतनी ही जल्दी भागने लगे गुपु डुपु और फरी वेंट इन्टू दा हाउस and ate the food गुपु डुपु और फरी अंदर चले आउस के अंदर चले गे और खाना खाया eat मने खाया eat मने खाना और eat मने खाया यानि eat का second form eat होता है eat the food till they could eat no more जब तक वो बहुत सारा खाना ना खाले तब तक उन्होंने खाया यानि कि उन्होंने पूरा पेट भर के खाया तो समझ में आया बच्चों ये लेसन अच्छा लगा ना आप मैं अगले क्लास में आपको इसकी exercise करवाँगी what meaning and exercise question answers ठीके और back exercise इसारा मैं अगले क्लास में करवाँगे तो आज आपने अच्छे सिसको reading करना है ताकि मैं जब भी टेस्ट लूँ आपको reading आना चाहिए ठीके